असकि आप кадते में को प्रीमर्ण। आज हम अिलकेल के बार हें बात करेंगी किये अलकेल जो होते हैं टो आगये देखते हैं अलकेल का जो कमन फार्मुला होता है इसको कहां,सी एदिаем,द का याई है अता है इसको अन थे क्रीज़क्त। तो पूरी की पूरी carbon change जो होती है उसमें carbon carbon जो होता है वो single bond के थूर जो होता है वो attached रहता है Earlier they were also called paraffins तो इनको हम, Elkin को हम paraffins भी बूला करते थे paraffin का जो Latin meaning होता है, param मतलब होता little and affinies मतलब होता affinity little affinities, किसके पती little affinity होती है? Chemical reagent के पती, इनकी little affinity होती है जो chemical reagent के पती inertness, इसका मतलब है this chemicalagent से, almost कोई reaction sow नहीं करते है तो, यो paraffins का मतलब होता है inert towards most of the chemical reagent, तो most of the chemical reagent के पती जो होते है this is inert होते हैं कोई reaction sow नहीं करते इसलिए इनको हम paraffins भोला करते थे तो यह alkin का common formula CnH2n plus 2 है तो अगर हम n equal to हम कहते हैं कि यह one carbon के लिए बात कर रहा है one carbon है तो value put कर देते हैं तो C1H2n plus 1 plus 2 तो यह हो जाएगा CH4 तो एक carbon है तो एक carbon को हम prefix जो होता है वो math हम पहले बता चुके हैं और इसका जो primary suffix होता है वो होता है in तो इसका जो नाम होगा तो IOPC name होगा इसको हम बोलते हैं यह methion बोला जाएगा अगर हम n equal to क्या करते हैं 2 लिखें तो क्या होगा इसमें value put करेंगे तो C2H2n22 plus 2 तो यह हो जाएगा C2H6 इसका जो prefix होता है वो एथ होता है और प्राइमरी suffix से इसका इन लिखा जाता है इसलिए यह हो जाएगा इथ इन अगर n equal to हम लिखेंगे 3 तो यह हो जाएगा C3H2n23 plus 2 तो यह हो जाएगा C3H8 हो जाएगा तीन कारवन है तो इसको हम बोलते हैं प्राइमरी suffix होता है एन तो यह हो जाएगा प्रोपेन इसके बाद हम n equal to 4 रखेंगे तो यह C4H10 हो जाएगा यह 4 कारवन होगा तो पोले जाएगा ब्यूट प्लस एन ब्यूटेन n equal to 5 रखेंगे तो यह C5H12 होगा यह pent plus in pentane n equal to 6 रखेंगे तो C6H14 होगा hex plus in hexane होगा इसका नाम n equal to 7 रखेंगे तो C7H16 oct plus in octane n equal to 9 रखेंगे तो C9H20 non plus in nonane n equal to 10 रखेंगे तो C10H22 dec plus in decane तो यह 1 to 10 कारवन जो है इसके alkane series के जो member है वो हमने एक से 10 जो है वो लिख दिये आइए अब इनके हमें क्या करना है इनका हमें structure formula and condensed formula यह लिखना है यह सारे के सारे जो होते हैं यह वाले molecular formula होते हैं अगर आप इसमें देखो तो carbon 4 है hydrogen 10 है मतलब कारवन का double plus 2 ऐसी 5 double है 10 plus 2 12 हो गया 6 का double 12 plus 2 14 हो गया 7 का double plus 2 16 हो गया 8 का double plus 2 18 हो गया 9 का double plus 2 20 हो गया 10 का double plus 2 22 हो गया अब सपोज हमें hexane है यह जो hexane है इसका molecular formula क्या होगा तो लगते हैं molecular formula यह होगा c6 h40 यह molecular formula होते हैं अब इसका structural formula बनाते हैं तो carbon कितने हैं 6 carbon है तो 1 2 3 4 5 6 carbon हो लिखते हैं carbon के हाँ बताए कि कितनी वालेंसी होती है 4 वालेंसी होती है तो इस carbon की भी बादि इसकी बताए आप अब कारवन कारवन क्या है इन हैं मतलब सेंगल कमान कारवन के विछ संग्डल जो है वो बना दिआ का आफ जो जी पछती है है उसमें क्या करेंगे हम ہाई-ड्रोजों को काada करेंगे तो है VN activated हच हच है इधर है इध Quran a यह यहाँ life है यहाँ यहाँ भी हराई यहाँ है यहाँ यह हर्ज कहर देंगे हां जो बेसमा यहाँ हो जा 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 है तो यह जो हो गया यह किसका है जो है इसका इसंते हरना हो गया यह इस ट्रक्ट्र फॉर्मूला होता है अब हमें क्या करना है कंडेंस फॉर्मूला जो है वो लिखना है अब यह कंडेंस फॉर्मूला हम कैसे बनाएंगे अब जो कहां पर इस कारवन चे कितने हाइड्रोजन है फिर कितने हाइड्रोजन है तो हम भॉन्हेंकिया यह इस कारवन छे कितने काईडोजन है तो हम लगाएंगे इस कारवन है gossip तो धु bonus वक्रामे लगाया इस कारण वंचे कितने हैं 2 तो फिर लेकिंगे हम CH2, फिर हम bond लगाएंगे, ये bond है, फिर इस कारण वंचे कितने हैं, 3 hydrogen है, तो हमने लिखा ये CS3. तो hexane का ये molecular formula हो गया, hexane का ये structural formula हो गया, hexane का ये condensed formula हो गया, ऐसी ही आपको 1 से 10 तक जो है molecular formula, structural formula and condensed formula जो है वो आपको बना रहे हैं, इसकी practice करनी है अब हम जो butane है इसके लिए हम molecular formula लखेंगे, इसका molecular formula क्या होगा तो देखते हैं यह molecular formula यह लिखा जाएगा, यह होगा C4H10, इसका अगर हम structural formula बात करें तो यह carbon है, 4 carbon को हम दूर दूर लिख देंगे, और carbon की balance कितनी होती है? 4 balance होती है, तो हमने carbon की 4 balance हो हम लिख देते हैं, सो कर दिया, अब carbon carbon की बीच single bond है, aim जो है वो हम को बताता है carbon carbon की single bond है, जो chain में carbon है, वो singly bonded attached है, तो aim जो है जो आपका primary suffix है वो यह बताता है carbon carbon की single bond है, अब जो remaining balance है, वो किस से satisfied होगी, वो hydrogen से होगी, तो यहां पे hydrogen, यहां पे hydrogen, यहां पे hydrogen, यहां पे hydrogen, carbon की इस carbon की 4 balance हो गई, इस carbon की structure formula, अगर हमें बात करनी है condensed formula की, अगर हम बात करते हैं किसकी condensed formula की, तो किसका condensed formula हम कैसे लिखेंगे, यह carbon है, इस carbon से 3 hydrogen attached है तो इसको हम लिखेंगे CH3, यह bond बनाया तो बनाया bond, इस carbon हम लिखेंगे CH2, फिर bond बनाया, फिर इस carbon हम लिखेंगे 2, तो हमने लिखा CH2, फिर हमने bond बनाया, फिर इस carbon हम लिखेंगे hydrogen address है, 3, तो CH3, तो यह butane का क्या हो गया, यह condensed formula हो गया, तो अब आपको सारे जितने भी जो आपको member होते हैं, हमारी चनल कभी तक सब्सक्राइब करें, अगर आपको इस जनम में दुनीया पाईगी, यह तैया है, तो आपको व्मारा वीडियो अच्छा लगा है, तो आप इसको प्लीज लाइक करें, इसको को सेयर करें अगर आपने हमारी चलव को अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है looking